आज गाईज हम लोग देखेंगे गेमिंग PC बिल्ड वो भी अंडर रूपीज 80,000 में गेमिंग क्या आप इसके उपर अगर एडिटिंग, स्ट्रीमिंग कुछ भी काम करना चाहते काफी बड़िया पफोर्मेंस आपको मिलेगी आओ चलो सभी कॉंपरेंट्स के वारें बात क करते हैं, अब यह PC बिल्ड है हमारे सुरेश भाई का जो कि है महाराष्ट्रे से वहां पर हम लोग शिप करेंगे, जल्दी ज्यादा टाइम वेस्टिंग करते हैं, फरावर से सभी कॉंपरेंस के बारें हम लोग बात करना स्टार्ट करते हैं, सिबसे पहले बात करते हैं, यहाँ पर हमारे प्रसेसर के बारें में, इंटल के कूर i5-13400F प्रसेसर का गाईज हम लोगों यहाँ पर यूश करें, जो कि अपने प्राइस पॉइंट के हिसाब से इस समयार काफी बढ़िया वैल्य फॉर मनी आपको आफर कर देता है, दस कोर और 16 थ्रेड्ड आपको य जादा स्पेंड नहीं करना है, और एक डिसेंट इनफ मदर बोर्ट चाहिए, तो आप MSI की B760M Bomber Wi-Fi मदर बोर्ट के साथ में जा सकते हैं, जो कि 12400F, 13400F ऐसे CPU के साथ से मोर दिन इनफ यहाँ पर रहेगा, अगर बजट की बारे में बात करें, तो अगर जादा स्पेंड नहीं करना है, बजट नमर आना है, तो एक अच्छी चोईस यहाँ पर ही हो जाती है, अब लिक्विट कूलर के बारे में बात करते हैं, तो हम लोगों ने 13400F के साथ में काफी सुंदर लिक्विट कूलर पेर करा है, जो किया जाता है, हमारा कूगर की तरफ से उनका यहाँ पर इसके रिडिटर को माउंट करा है, कूगर की यार, जो लिक्विट कूलर से काफी अच्छी क्वालिटी के आते हैं, प्लस प्राइजिंग भी इनकी काफी जादा बढ़िया यहाँ पर रहती है, तो आप इनका 240-360 series आप कोई सा भी हाँ से प्रिफर कर सकते हो, अ भी बजट के हिसाब से, ठीक है, वैसे तो दो स्लॉट मिलते है, जब एक और लगा लेंगे, तेन उनको और जादा सिग्निफिकेंटली यहाँ पर पर प्रफॉर्मस के नदर डिफरेंस डिफिनेटली देखने हो, मिलेगा, क्योंकि जब ड्यूल चैनल में यहाँ पर हमारी जो 13400FS के साथ में पेयर करा है, तो गेमिंग हो, स्ट्रीमिंग हो, एडिटिंग हो, मतलब 80,000 के PC बड के साब से, आपको बहुत अच्छी परफॉर्मस यहाँ पर मिल जाएगी, इस तो यहाँ पर हम लोगों ने उस करी है, WD की तरफ सुनकी, SN580, 1TB की Gen4, M.2, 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 जिसके अंदर Windows दलने के बाद भी, अच्छी खासी स्टोरेज हम यहाँ पर देखने हो, मिल जाएगी, पावर सप्लाइ की तरफ बढ़ते हैं, तो यहाँ पर हम लोगों ने उस करी, Deepcool की तरफ से, PK 650D पावर सप्लाइ, जो कि इस PC बेल के साब से, एक्दम परफेक्ट रही यहाँ पर देखने हैं, इसमें प्री इंस्ट्रॉल ने आपको तीन ARGV फान मल जाते हैं, दो तो बॉटम पर इंटेक के लिए, एक रियर में एक्जास के लिए नीचे आपको मेश मिलती है, ताकि एर को यहाँ से इंटेक करता है, और हमारे PC को देता है, और बाकी बॉटम पर आपको जो है, रियर में आपको एक एक्जास के लिए फैन में जाता है, टॉप पर आप 240M के रिडियेटर को माउंट कर सकते हो, जो कि हम लोगो नहीं हापर करा है, लुक जो है, इस कैमनेट से काफी अच्छा आता है, अगर थोड़े कम बजट में, थोड़े डिफरें EMI जैसी फेसिलिटीज भी आपको हमारे पास देखने हो मिल जाएगी, हमारी वेबसेट को डिरेक्ली आप विजिट करके भी ओडर प्लेस कर सकते हो, modx.com हमारी वेबसेट है, यहाँ पर जाए, कस्टम PC करके ऑप्शन मिलता है, अपनी इसाब से हमाँ पर पार्ट को आपको नीचे देदू है, डिस्क्रिप्शन के अंदर मिलेगे से करने वीडियो के अंदर एक और नहीं कमाल की विसीवल के साथ में, तब तक क्लियार, थैंक्स ववाचिंग,